दोस्तों, आज मैं आप लोगों को व्हाट्सअप का दस नया फीचर बताने वाला हूं, जो कि 2022 में कुछ कुछ नया लेटेस्ट फीचर आया हुआ है व्हाट्सअप में और कुछ कुछ फीचर जो है पुराना फीचर है दोस्तों। तो चलिए हम लोग वीडियो को स्टार्ट करते हैं। अगर आप लोग हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को प्लीज़ यार सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करके ऑल पे सेलेक्ट कर लेना, ताकि आप लोगों को हमारे वीडियो के नोटिफिकेशन जल्द से जल्द मिल जाए। तो दोस्तों चलिए हम लोग वीडियो को स्टार्ट करते हैं और जानते हैं व्हाट्सअप का 10 नया नया फीचर 2022 में कौन-कौन सा आया हुआ है लेटेस्ट। तो दोस्तों आप लोगों को सबसे पहले अपने मोबाइल के प्ले स्टोर में चले जाना है। उसके बाद आप लोगों को यहाँ पे अपने व्हाट्सअप को लेटेस्ट वर्जन में अपडेट कर लेना है सबसे पहले।
दोस्तों व्हाट्सअप का पहला न्यू फीचर है स्टेटस को लेकर के। तो सबसे पहले आप लोगों को अपने व्हाट्सअप में आ जाना है। व्हाट्सअप में आने के बाद आप लोगों को स्टेटस में आ जाना है। दोस्तों पहले क्या होता था कि किसी बंदे या बंदी से अपना व्हाट्सअप स्टेटस हाइड करने के लिए आप लोगों को स्टेटस सेटिंग में जा कर के व्हाट्सअप स्टेटस हाइड करना पड़ता था, लेकिन अब आप लोगों को व्हाट्सअप स्टेटस लगाते समय ही स्टेटस हाइड करने का ऑप्शन यहाँ पे देखने को मिल जाएगा दोस्तों। तो सबसे पहले आप लोगों को यहाँ पे माई स्टेटस में क्लिक कर देना है। उसके बाद आप लोगों को अपने मोबाइल की गैलरी से वो वाला स्टेटस को सिलेक्ट कर लेना है जो स्टेटस को आप लोग लगाना चाहते हैं। उसको सिलेक्ट करने के बाद आप लोग देख सकते हैं नीचे में यहाँ पे जो है ऑप्शन देखने को मिल जाएगा स्टेटस, तो आप लोगों को स्टेटस पे क्लिक कर देना है। दोस्तों आप लोग देख सकते हैं ये तीनों सेटिंग पहले जो है स्टेटस सेटिंग में देखने को मिलता था, तो आप लोगों को ये तीनों सेटिंग अब जो है स्टेटस लगाते समय ही यहाँ पे देखने को मिल जाएगा। दोस्तों आप लोग पर्सनली किसी बंदे या बंदी को अपना व्हाट्सअप स्टेटस नहीं दिखाना चाहते हैं, आप लोग अपना व्हाट्सअप स्टेटस किसी बंदे या बंदी से हाइड करना चाहते हैं, तो आप लोगों को सिंपल सा यहाँ पे माई कॉन्टैक्ट एक्सेप्ट पे क्लिक कर देना है। उसके बाद आप लोगों को अपने मोबाइल के कॉन्टैक्ट से उस बंदे या बंदी को सिलेक्ट कर लेना है जिस बंदे या बंदी को आप लोग अपना व्हाट्सअप स्टेटस नहीं दिखाना चाहते हैं, जिससे आप लोग अपना व्हाट्सअप स्टेटस हाइड करना चाहते हैं, आप लोगों को यहाँ पे उसको सिलेक्ट कर लेना है। उसके बाद आप लोगों को यहाँ सही पे टिक कर देना है। दोस्तों आप लोग जिस भी नंबर को यहाँ से टिक किए होंगे वो नंबर जो है आप लोगों का व्हाट्सअप स्टेटस नहीं देख पाएगा दोस्तों। उसके बाद अगर आप लोग चाहते हैं कि पर्सनली कोई बंदे या बंदी को अपना व्हाट्सअप स्टेटस दिखाना, तो आप लोगों को सिंपल सा यहाँ पे ओनली शेयर विथ पे क्लिक कर देना है। उसके बाद आप लोग जिस भी बंदे या बंदी को पर्सनली अपना व्हाट्सअप स्टेटस दिखाना चाहते हैं सिर्फ उसी को यहाँ से सिलेक्ट कर लेना है, टिक कर देना है अपने कॉन्टैक्ट से। उसके बाद आप लोगों को यहाँ सही पे टिक कर देना है। वो बंदा या बंदी आप लोगों का व्हाट्सअप स्टेटस पर्सनली उसी के पास आप लोगों का व्हाट्सअप स्टेटस दिखाएगा दोस्तों। दोस्तों व्हाट्सअप का दूसरा न्यू फीचर है प्रोफाइल फ़ोटो हाइड करना। दोस्तों अगर आप लोग चाहते हैं कि पर्सनली किसी लड़का या लड़की या फिर फैमिली मेम्बर या फिर रिलेटिव से अपना व्हाट्सअप का प्रोफाइल फ़ोटो हाइड करना, अगर आप लोग चाहते हैं पर्सनली किसी लड़का या लड़की या फिर फैमिली मेम्बर या फिर दोस्त से अपना प्रोफाइल फ़ोटो छुपाना, तो आप लोगों को सबसे पहले यहाँ पे थ्री डॉट में क्लिक कर देना है। उसके बाद आप लोगों को सेटिंग्स में चले जाना है। उसके बाद आप लोगों को अकाउंट में चले जाना है और फिर प्राइवेसी में चले जाना है। प्राइवेसी में जाने के बाद आप लोगों को प्रोफाइल फ़ोटो में चले जाना है। उसके बाद दोस्तों आप लोगों को यहाँ पे माय कॉन्टैक्ट एक्सेप्ट पे क्लिक कर देना है। उसके बाद आप लोग जिन भी पर्सन से यहाँ पे अपना व्हाट्सअप का प्रोफाइल फ़ोटो हाइड करना चाहते हैं उसको यहाँ पे सिलेक्ट कर लें। आप लोग जिनको भी यहाँ पे सिलेक्ट करेंगे वो आपका व्हाट्सअप का प्रोफाइल फ़ोटो नहीं देख पाएगा दोस्तों। तो आप लोगों को यहाँ पे जितने भी लोगों को आप लोगों को सिलेक्ट करना है अपने कॉन्टैक्ट से, जिन भी लोगों को अपना व्हाट्सअप का प्रोफाइल फ़ोटो नहीं दिखाना चाहते हैं उसको आप लोग यहाँ से सिलेक्ट कर लें। उसके बाद आप लोगों को सही पे टिक कर देना है। दोस्तों व्हाट्सअप का तीसरा न्यू फीचर है डिसअपेयरिंग मैसेज। अगर आप लोग किसी से बहुत ही पर्सनली चैट कर रहे हैं, बहुत ही पर्सनली बात कर रहे हैं और अगर आप लोग चाहते हैं कि 24 घंटे के बाद आप लोगों का पूरा का पूरा चैटिंग जितना भी आप लोग बात किए हैं वो ऑटोमेटिकली डिलीट हो जाए, ऑटोमेटिकली गायब हो जाए, तो आप लोगों को यहाँ पे एक सेटिंग करना है। सबसे पहले आप लोगों को उसका चैटिंग को ओपन कर लेना है। उसके बाद आप लोगों को यहाँ ऊपर थ्री डॉट में क्लिक कर देना है। उसके बाद आप लोगों को डिसअपेयरिंग मैसेज में क्लिक कर देना है। उसके बाद आप लोगों को यहाँ पे टाइमिंग सेट कर लेना है दोस्तों। अगर आप लोग चाहते हैं कि 24 आवर के बाद सारी चैटिंग डिलीट हो जाए, आप लोग जितना भी बात किए हैं, जितना भी चैटिंग किए हैं वो 24 आवर के बाद ऑटोमेटिकली डिलीट हो जाएगा अगर आप लोग यहाँ से 24 आवर सेलेक्ट करते हैं। उसी तरह से आप लोग यहाँ पे 7 डेज सेलेक्ट कर सकते हैं और 90 डेज सेलेक्ट कर सकते हैं दोस्तों। दोस्तों व्हाट्सअप का चौथा फीचर है व्हाट्सअप ग्रुप को लेकर के। अगर आप लोगों को कोई ऐरा गैरा आदमी कोई भी व्हाट्सअप ग्रुप में ऐड कर दे रहा है और उसमें बहुत सारे स्कैम वाले मैसेज आते हैं या फिर बहुत ही गंदे गंदे मैसेज आते हैं, तो आप लोग अपने व्हाट्सअप में एक सेटिंग कर सकते हैं जिसकी मदद से आप लोगों को कोई भी ऐरा गैरा आदमी कोई भी ग्रुप में व्हाट्सअप ग्रुप में नहीं जोड़ पाएगा दोस्तों। तो आप लोगों को सिंपल सा व्हाट्सअप में आकर के ऊपर में थ्री डॉट में क्लिक कर देना है। उसके बाद आप लोगों को सेटिंग में क्लिक कर देना है। उसके बाद आप लोगों को अकाउंट में चले जाना है। अकाउंट में जाने के बाद आप लोगों को प्राइवेसी में चले जाना है। उसके बाद स्क्रॉल करके स्लाइड करके नीचे में आ जाना है। उसके बाद आप लोगों को यहाँ पे ग्रुप्स में क्लिक कर देना है। ग्रुप्स में क्लिक करने के बाद आप लोगों को यहाँ जो है एवरी वन सेलेक्ट होगा, तो आप लोगों को यहाँ पे माई कॉन्टैक्ट सेलेक्ट कर लेना है दोस्तों। इससे आप लोगों के कॉन्टैक्ट में जितने नंबर हैं वही सिर्फ आप लोगों को कोई भी ग्रुप में ऐड कर सकता है। इसके अलावा कोई भी ऐरा गैरा आदमी आप लोगों को कोई भी ग्रुप में ऐड नहीं कर सकता है दोस्तों। दोस्तों व्हाट्सअप का पांचवा न्यू फीचर है व्हाट्सअप हैकिंग को लेकर के। आजकल कोई भी किसी का भी व्हाट्सअप बहुत जल्दी हैक कर लेता है दोस्तों। ऐसे में आप लोगों को अपने व्हाट्सअप में एक सेटिंग करके रखना होगा जिससे आप लोगों का व्हाट्सअप कोई भी जल्दी हैक नहीं कर पाएगा दोस्तों। तो आप लोगों को सबसे पहले अपने व्हाट्सअप में आ जाना है। उसके बाद आप लोगों को ऊपर में थ्री डॉट में क्लिक कर देना है और सेटिंग्स में चले जाना है। सेटिंग्स में जाने के बाद आप लोगों को अकाउंट में चले जाना है। उसके बाद आप लोगों को यहाँ पे टू स्टेप वेरिफिकेशन में क्लिक कर देना है और यहाँ पे टू स्टेप वेरिफिकेशन को यहाँ से इनेबल कर देना है और यहाँ पे एक पासवर्ड सेट कर लेना है। पासवर्ड सेट करने के बाद आप लोगों को यहाँ पे अपना ईमेल आईडी डाल देना है। इससे आप लोगों के व्हाट्सअप को कोई भी जल्दी हैक नहीं कर पाएगा दोस्तों। दोस्तों व्हाट्सअप का छठा न्यू फीचर है व्हाट्सअप फिंगरप्रिंट लॉक। अगर आप लोगों का मोबाइल जो है कोई भी आप लोगों का दोस्त या फिर फ्रेंड या फिर गर्लफ्रेंड या फिर आप लोगों का फैमिली मेम्बर ले लेता है और आप लोगों के पर्सनल पर्सनल मैसेज पढ़ लेता है, आप लोगों का पूरा का पूरा व्हाट्सअप का चैटिंग पढ़ लेता है, ऐसे में आप लोग जो है कोई बिना थर्ड पार्टी ऐप्स को इंस्टॉल किए अपने व्हाट्सअप में फिंगरप्रिंट लॉक लगा सकते हैं दोस्तों। तो आप लोगों को सबसे पहले अपने व्हाट्सअप में आकर के ऊपर में थ्री डॉट में क्लिक कर देना है। उसके बाद आप लोगों को सेटिंग्स में चले जाना है। सेटिंग्स में जाने के बाद आप लोगों को अकाउंट में चले जाना है। अकाउंट में जाने के बाद आप लोगों को प्राइवेसी में चले जाना है। उसके बाद आप लोगों को सबसे नीचे चले जाना है स्क्रॉल करके। उसके बाद आप लोग देख सकते हैं यहाँ पे लिखा हुआ है नीचे में फिंगरप्रिंट लॉक, तो आप लोगों को फिंगरप्रिंट लॉक में क्लिक कर देना है और यहाँ से ये वाला सेटिंग को ऑन कर देना है। ऑन करने के बाद आप लोगों को अपना फिंगरप्रिंट यहाँ पे डाल देना है और आप लोगों को यहाँ इमीडिएटली सिलेक्ट कर लेना है। अब आप लोग जब भी अपने व्हाट्सअप को व्हाट्सअप से बाहर जाएंगे, उसके बाद आप लोग अपने व्हाट्सअप में आएंगे तो यहाँ पे जो है आप लोगों का फिंगरप्रिंट लॉक मांगेगा दोस्तों। दोस्तों व्हाट्सअप का सातवां न्यू फीचर है, आप लोग किसी के भी व्हाट्सअप में जाकर के पता कर सकते हैं कि वो किससे जो है व्हाट्सअप में ज़्यादा बात करता है, किससे व्हाट्सअप में ज़्यादा चैटिंग करता है। चाहे वो आपकी गर्लफ्रेंड हो, चाहे वो आपका बॉयफ्रेंड हो, या फिर आपके घर में कोई फैमिली मेम्बर हो या फिर रिलेटिव हो, आप लोग उसके व्हाट्सअप में जा कर के पता कर सकते हैं कि वो व्हाट्सअप में किससे ज़्यादा बात करता है, किससे ज़्यादा चैटिंग करता है। ये आप लोगों को पता करने के लिए सबसे पहले आप लोगों को उसके व्हाट्सअप में चले जाना है। व्हाट्सअप में जाने के बाद आप लोगों को थ्री डॉट में क्लिक कर देना है। थ्री डॉट में क्लिक करने के बाद आप लोगों को सेटिंग में चले जाना है। सेटिंग में जाने के बाद आप लोगों को स्टोरेज एंड डाटा में क्लिक कर देना है दोस्तों। उसके बाद आप लोगों को मैनेज स्टोरेज में क्लिक कर देना है और यहाँ पे सबसे टॉप में जिसका शो होगा उसी से वो सबसे ज़्यादा बात करता है, क्योंकि सबसे ज़्यादा डे, डेटा जो है उसी में सेव होगा, सबसे ज़्यादा डेटा उसी में आ, सेव होगा, इसीलिए वो सबसे ज़्यादा उसी से बात करता है। दोस्तों व्हाट्सअप का आठवां न्यू फीचर की मदद से आप लोग व्हाट्सअप में एचडी क्वालिटी का फ़ोटो भेज सकते हैं और क्लियर फ़ोटो भेज सकते हैं दोस्तों। तो आप लोगों को अपने व्हाट्सअप में एचडी क्वालिटी का फ़ोटो भेजने के लिए एक सेटिंग करना होगा।
आप लोगों को सबसे पहले अपने व्हाट्सअप में आ जाना है। उसके बाद आप लोगों को थ्री डॉट में क्लिक कर देना है और सेटिंग में क्लिक कर देना है। सेटिंग में क्लिक करने के बाद आप लोगों को स्टोरेज एंड डाटा में क्लिक कर देना है। उसके बाद आप लोगों को सबसे नीचे चले जाना है। आप लोग देख सकते हैं सबसे नीचे में यहाँ पे लिखा हुआ है फ़ोटो अपलोड क्वालिटी, तो आप लोगों को फ़ोटो अपलोड क्वालिटी पे क्लिक कर देना है और यहाँ पे सिलेक्ट कर लेना है best quality. Best quality select करने के बाद आप लोगों को ओके पे क्लिक कर देना है। अब जब भी आप लोग अपने व्हाट्सअप से दूसरे के व्हाट्सअप में फ़ोटो भेजेंगे तो वो जो है एचडी में जाएगा, वो एकदम क्लियर फ़ोटो जाएगा दोस्तों। अपने व्हाट्सअप से दूसरे व्हाट्सअप में फ़ोटो भेजेंगे तो। दोस्तों व्हाट्सअप का नौवां फीचर है, आप लोग किसी ग्रुप में चैटिंग कर रहे हैं और आप लोग किसी को पर्सनली रिप्लाई करना चाहते हैं बिना उसका नंबर सेव किए, तो आप लोगों को सिंपल सा उसका चैट पे क्लिक कर देना है। उसके बाद आप लोगों को यहाँ ऊपर में थ्री डॉट में क्लिक कर देना है। थ्री डॉट में क्लिक करने के बाद आप लोगों को यहाँ पे रिप्लाई प्राइवेटली पे क्लिक कर देना है। डायरेक्ट जो है आप लोग उसके चैटिंग पे चले जाइएगा। उसके बाद आप लोग जो है यहाँ से उसको पर्सनली रिप्लाई कर सकते हैं दोस्तों। दोस्तों व्हाट्सअप का दसवां फीचर की मदद से आप लोग जो है अपने मोबाइल में दो व्हाट्सअप चला सकते हैं। आप लोग एक तो अपने मोबाइल में व्हाट्सअप को चला सकते हैं जो आप लोग व्हाट्सअप चलाते हैं। उसके बाद आप लोग अपने मोबाइल में दूसरा व्हाट्सअप चलाना चाहते हैं तो आप लोगों को प्ले स्टोर में आकर के यहाँ पे व्हाट्सअप बिजनेस सर्च करना है और यहाँ पे जो है व्हाट्सअप बिजनेस को आप लोग पर्सनल व्हाट्सअप के जैसा यूज कर सकते हैं दोस्तों। ये था व्हाट्सअप का दस फीचर जो कि बहुत ही कमाल का फीचर था, कुछ नया फीचर था दोस्तों और कुछ कुछ नया के अलावा कुछ पुराना फीचर भी था।